हेलो फ्रेंट्स नमस्ते आज मैं बनाऊंगी सुपर सॉफ्ट रोटी हर घर की पहली पसंद रोटी के बिना हमारा खाना अधूरा है आए दोस्तों सुरू करते हैं यह मैंने दो कप आटा को ले लिया है दोस्तों इस तरीके से आटे ले लिया है थोड़ा सा आटा हम निकाल पढरेंगे संसेंना पानी जाल के इसको सफ्ट लगा लेंगे इस तरिके से आटे का डो कि दोस्तों हम लेंगे सजै कि हमारी रोटी कहिंट कर हम चली है लाल कर थे मसलते हुए इसको एडयो तरफ सी मिला लेंगे और इसको तो मकाई YE одноShe other लेंगे अच्छी तरीके से बलस्तों हातों से घुन के सब साफ्ट कर लेंगे आठे को परंट से आठा हमारा लगकर तयार हो गया है आदा हमुनकी लोहां काट लेंगे औराचेल १ल्टा आट लगाएं गाट लागाएं काट लें गैं इस तरीके से था लगाएं पेड़े ने हमने बना गाट लिया हैं यह लोमे पेड़े बदा आकर दोर कर आखें पेड़ Crowd का आach मुलायम लगाने से हमारे रोटी सॉफ्ट बनकर तैयार होगी दोस्तों और खाने में बहुत भी मुलायम लगेगी इस तरिके से चारो तरफ से बेल लेंगे तं से तबा गरम हो गया है रोटी डाल देंगे तबा पे और दूसरी रोटी भी इसी तरीके से बेल कर हम त्यार कर लेंगे सुखा अटा लगा के इसको हम बेल कर त्यार कर लेंगे दोस्तो जब भी आपका मन करें इस तरीके से आप रोटी बना सकते हैं और बहुती आसानी से ये बन जाती है पलट देंगे रोटी को इसको हम फुला लेते हैं आज पर रख दिये हैं दोस्तों देखिए रोटी हमारी फूल गई है इसको पलट देंगे दूसरी रोटी डाल लेंगे दोस्तों आप मेरे तरीके से आसानी से इस तरह से रोटी बना सकते हैं देखिए फ्रेंट्स रोटी पुल गई है इनको निकाल लेंगे सारी रोटियों को हम इसी तरीके से बेल कर बना कर तयार कर लेंगे चारो तरब से घुमाते हुए बेल लेंगे दोस्तों आप रोटि बहुती आसानी से बना कर तयार कर सकते हैं सारी रोटियों को इसी तरीके से हमने बना कर तयार कर लेना है फुला लेंगे दोस्तों रोटी आप किसी से भी खाईए सब्जी से दाल चावल से बहुते अच्छी लगती है सारे रोटी हमारी फ्रंट से बन कर तयार हो गई है देखिए कितनी सौफ्ट रोटी बनी है फ्रंट से बहुती मुलायम बनी है आप भी एक बार इस तरीके से बना कर ज़रू ट् है दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद है तो वीडियो को मेरे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ टेक केर बाए